हमारे देश में आजकल शादी ब्याँ होते हैं तो वो खड़े-खड़े खाने का रिवाज शुरू हो गया अब तो लोगों को लगता है कि दूबारा मिलेगा न इसलिए ठाली बर देते हैं और फिर आधा छोड़ देते हैं तो खाना बरबाद हो जाता है किसी के घर में जन्मदीन है तो भी खाना बरबाद हो जाता है अगर आपके सेल्फ हेल्फ कूल की बहने उनको परोसना कैसे उसके ट्रेनिंग हो जाए उनके अच्छे कपड़े हो जाए फिर वो हात में मोजे भोजे पहन करके दस्तक पहन करके परोसने के लिए जाए ऐसे लोगों है तो खाना तो बचेगा ही बचेगा जो लोग आते हैं उनको भी अच्छी सर्वीस मिल जाएगी आपकी बहनों को कमाई ह हो जाएगी और जब भोजन समार में जाते हैं तो घर जाते सामें वो भी कहें के नहीं भी आप भी बच्छों के लिए थोड़ा ले जाएए तो घर में नूट्रेशन का प्राब्लम भी सोल हो जाएगा तो मैं समरता हूं एक ऐसा काम है कि जो लोग खाना खराब करते हैं फैंक देते हैं अगर परोस्ने की विवस्ता नियम से बन जाए तो बहुत कुछ बच सकता है तो ऐसा काम कर सकते हैं आपको बेहने कर सकती हैं सर तो सबको ट्रेन करोगी आप जी सर बिल्कुल मैं भी योगी जी को बताता हूं कैसे लोग जो अपना सम अरूफ करें